हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel ITI theory and practical पर। जैसा कि दोस्तों आपको पता है, हम आपके लिए 2000 क्वेश्चन के डेली Quiz लेके आए हैं, जिसमें कि हर रोजाना बात करेंगे 5 से 10 क्वेश्चन पर, वो भी संक्षिप्त तरीके से। तो चलते हैं दोस्तों उसी सीरीज में अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं, जिसमें दे रखा है एसी वाइंडिंग में अंतराल कारक यानी कि पिच फैक्टर के अनुपात में होता है। तो दोस्तों आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा डी, यानी कि वाइंडिंग अंतराल अपॉन पॉल अंतराल। अब आपको यह भी पता होना चाहिए वाइंडिंग अंतराल यानी कि कॉइल पिच क्या होता है, पॉल पिच क्या होता है और वाइंडिंग क्या होती है, टर्न किसे कहते हैं और एक्टिव साइड कौन सी होती है, अनएक्टिव साइड कौन सी होती है, तो इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। तो दोस्तों चलते हैं उसके बारे में भी हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं कि कॉइल पिच क्या होता है और पॉल पिच क्या होता है। तो दोस्तों आपको इसको समझने से पहले आपको ये भी पता होना चाहिए, एक होता है टर्न जो कि किसे कहते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों आपको बता दें, एक कंडक्टर को दो असमान पोल्स के प्रभाव में रखकर तैयार किया गया बंद एवं पूर्ण मार्ग, जिसे हम बोलते हैं टर्न, और इसे ही हम एलिमेंट भी कहते हैं। तो दोस्तों आपको पता होगा इस वाइंडिंग का एक टर्न यहां से लेके इस तरीके से हमने वाइंडिंग का एक टर्न लिया है और ये दोनों एक्टिव साइड है, ये दोनों असमान पोलों के बीच में हमने रखी है। तो दोस्तों इसको बोल दिया हमने टर्न। उस, उसके बाद में दोस्तों आता है क्वाइल, यानी कि क्वाइल किसे कहते हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि सीरीज में संयोजित अनेक टर्नों के समूह को हम बोलते हैं क्वाइल। इसी तरीके के टर्न अगर सीरीज में बहुत अनेक सारे टर्न ले लेते हैं तो वो एक क्वाइल का रूप बन जाता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों आपको पता होगा एक क्वाइल के दो साइड होते हैं, एक होता है एक्टिव साइड और दूसरा होता है अनएक्टिव साइड। यानी कि एक्टिव साइड किसे कहते हैं और अनएक्टिव साइड किसे कहते हैं और कहां पे होता है ये, ये भी आपको बताते हैं। तो एक्टिव साइड यानी कि कॉइल का वह भाग जो स्टेटर कोर में स्लॉटों में रहता है जिसमें ईएमएफ उत्पन्न होता है, उसे हम क्या बोलते हैं, एक्टिव साइड। यानी कि ये जो भाग स्लॉट के अंदर रहता है इसको बोलते हैं हम एक्टिव साइड। और इसके बाद में दोस्तों एक होता है अनएक्टिव साइड। अनएक्टिव साइड यानी कि कॉइल का वह भाग जो स्टेटर कोर या फिर आर्मेचर कोर के स्लॉटों से बाहर रहता है उसे हम बोलते हैं अनएक्टिव साइड। यानी कि ये भाग और ये भाग स्टेटर की कोर से बाहर रहता है, इसको हम क्या बोलते हैं, अनएक्टिव साइड, और इसके अंदर ईएमएफ उत्पन्न नहीं होता है। और अनएक्टिव साइड के दो भाग होते हैं, जिसमें से एक होता है फ्रंट एंड कनेक्शन और दूसरा होता है back end connection. Front end connection commutator के निकट वाला भाग होता है, यानी कि इस तरीके से यहां पर हम क्या करते हैं, कम्यूटेटर लगाते हैं और ये कम्यूटेटर के निकट वाला भाग होता है उसको बोलते हैं हम फ्रंट एंड कनेक्शन, और जो कम्यूटेटर के दूर वाला भाग है उसको बोलते हैं हम बैक एंड कनेक्शन। ये भी आपको पता होना। अब हम क्वेश्चन पे बात करते हैं, यानी कि पॉल पिच किसे कहते हैं। तो आपको पता होना चाहिए ये भी कि पॉल पिच किसे कहते हैं।
पोल पिच यानी कि जिसको हम बोलते हैं ध्रुव अंतराल। तो ध्रुव अंतराल किसे कहते हैं उसके बारे में भी आपको बताते हैं। तो दो असमान पोलों के बीच की दूरी को हम पोल पिच यानी कि ध्रुव अंतराल कहते हैं। इसे स्लॉटों की संख्या के रूप में व्यक्त किया जाता है। यानी कि हमारे पास में एक यहाँ पे पोल है एन और यहाँ पे पोल है एस, और इसके बीच में जो स्लॉटों की संख्या है उसको हम क्या बोलेंगे, पोल पिच। यानी कि इन दो पोलों के बीच की दूरी को हम क्या कहेंगे, पोल पिच। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। पोल पिच बराबर होता है स्टेटर खांचों की कुल संख्या अपॉन पोल्स की संख्या। अगर आपको पोल पिच को ज्ञात करना है तो स्टेटर के खांचों की कुल संख्या के अंदर पोलों की संख्या का आपको क्या करना है, भाग देना है, वहां पे आपके पास में पोल पिच आ जाएगा। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। उसके बाद में दोस्तों हम बात करते हैं कॉइल पिच। अब हम बात करेंगे कॉइल पिच क्या होता है, यानी कि वाइंडिंग अंतराल क्या होता है। हमने यहाँ पे बात की ना वाइंडिंग अंतराल, तो वाइंडिंग अंतराल किसे कहते हैं ये भी आपको बताते हैं। एक कॉइल की दो एक्टिव साइडों के बीच की दूरी को हम बोलते हैं कॉइल पिच। यानी कि हमारे पास में एक कॉइल है, इन कॉइल की दो एक्टिव साइड, एक ये हो गई और ये हो गई, इन दोनों एक्टिव साइड के बीच की दूरी को हम क्या कहते हैं, कॉइल पिच कहते हैं। और ये दो एक्टिव साइड के बीच विद्यमान स्लॉटों की संख्या के रूप में व्यक्त की जाती है। तो वापस हम क्वेश्चन पे आते हैं कि क्वेश्चन में दे रखा था पिच फैक्टर किसे कहते हैं या फिर पिच फैक्टर के बराबर क्या होता है। तो दोस्तों आपको बता दें पिच फैक्टर यानी कि कॉइल पिच तथा पॉल पिच के अनुपात को हम बोलते हैं पिच फैक्टर। पिच फैक्टर बराबर होता है coil pitch upon pole pitch होता है। तो ये आपको दोस्तों ध्यान रखना है कि कॉइल पिच किसे कहते हैं और पॉल पिच किसे कहते हैं, टर्न किसे कहते हैं, कॉइल किसे कहते हैं, और कॉइल के दो साइड होती है, एक एक्टिव साइड दूसरी अनएक्टिव साइड। तो ये सभी आपको ध्यान में रखना है जो कि हमने अभी आपको समझाया है। उसके बाद में दोस्तों अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं जिसमें दे रखा है जब मोटर की गति स्थिर होती है तो स्लीव होगी, यानी कि अगर मोटर रुकी हुई है तो उसकी स्लीव कितनी होगी वो आपको बताना है। तो दोस्तों आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा सी यानी कि 100%। और ये किस प्रकार से आया तो वो भी आपको बताते हैं। तो आपको पता होगा जब हम स्लीव परसेंटेज में ज्ञात करते हैं उसका फॉर्मूला होता है N S minus N R upon N S into सौ, यानी कि यहाँ पे एन एस इंगित कर रहा है सिंक्रोनस स्पीड को और एन आर यहाँ पे रोटर गति को, यानी कि तुल्यकालिक गति से जब रोटर गति को माइनस कर देंगे उसका सौ, सौ से इंटू करेंगे तो हमारे पास में स्लिप आ जाएगा। जब मोटर रुकी हुई यानी कि स्थिर गति में होगी तब रोटर गति होगी शून्य, यानी कि हमने यहाँ पे क्या किया एन एस माइनस शून्य ले लिया, यानी कि रोटर की गति क्या है शून्य, यहाँ पे मोटर नहीं घूम रही है, ठीक है। और उसके बाद में अपॉन करके यहाँ पे इंटू किया, यहाँ पर हम जब एन एस से माइनस करेंगे जीरो तो हमारे पास में आ जाएगा एन एस, एन एस से एन एस कट जाएगा और पीछे हमारे पास में रहेगा सौ परसेंट, यानी कि स्लीव बराबर कितनी आ जाएगी हमारे पास में सौ परसेंट आ जाएगी। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारे इस क्वेश्चन का आंसर आया सी, यानी कि 100% उसकी स्लीव होती है। उसके बाद में दोस्तों आपको बता दें कि अभी हमने बात की है, एक होती है तुल्यकालिक गति जिसको हम बोलते हैं सिंक्रोनस स्पीड, और एक होती है रोटर गति जिसको हम बोलते हैं वास्तविक गति, और किसे कहते हैं और ये क्या होती है, और इसके बारे में भी हम थोड़ी सी डिटेल से बात करते हैं। तो दोस्तों आपको बता दें एनएस मतलब होता है सिंक्रोनस स्पीड, जिसको बोलते हैं तुल्यकालिक स्पीड, जिसको मापते हैं आरपीएम के अंदर यानी कि राउंड पर मिनट के अंदर। और जिस घूर्णन गति पर किसी इंडक्शन मोटर का मैग्नेटिक फील्ड गतिमान होता है उसे हम बोलते हैं सिंक्रोनस स्पीड। और इसका मान supply frequency number of pole पर निर्भर करता है, यानी वापस बता रहा हूं supply frequency number of poles पर निर्भर करता है। किसका मान? सिंक्रोनस स्पीड का। यानी कि आपको पता है एनएस बराबर होता था एफ इंटू एक सौ बीस अपॉन पी, यानी कि सप्लाई फ्रीक्वेंसी और नंबर ऑफ पोल्स पर किसका मान निर्भर करता है? सिंक्रोनस स्पीड का मान निर्भर करता है। ये आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद में दोस्तों एक होता है रोटर गति, जिसको हम बोलते हैं वास्तविक गति। और रोटर की घूर्णन गति सदैव स्टेटर के चुंबकीय क्षेत्र की घूर्णन गति के बराबर होती है, परंतु इसका मान स्टेटर की तुल्यकालिक गति से सदैव कम होता है, यानी कि एनएस से मान एनआर का कम होता है, ये आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, यानी कि एनएस क्या होगा, आगे होगा, उसके पीछे क्या होगा, एनआर होगा। ठीक है, उसका एनआर का मान क्या होगा, एनएस से कम होगा, ये आपको पता होना चाहिए। और ये आवश्यक भी है, यानी कि अगर इस तरीके से मान बराबर नहीं रहा तो क्या होगा वो भी आपको बताते हैं। ठीक है, तो ये आवश्यक भी है क्योंकि दोनों की गति समान होने पर रिलेटिव मोशन यानी कि बोलते हैं हम सापेक्ष गति शून्य हो जाएगी। यानी कि अगर इन दोनों का मान एनएस और एनआर का दोनों का मान अगर बराबर हो गया तो वहां पे हमारे जो रिलेटिव मोशन होता है यानी कि सापेक्ष गति, उसका मान शून्य हो जाएगा, यानी कि हमारी मोटर में उस टाइम में किसी प्रकार का टॉर्क उत्पन्न नहीं होगा। तो वो भी आपको पता होना चाहिए। और दोस्तों आपको बता दें अधिकांश squirrel cage three phase motor में स्लीव का मान होता है दो परसेंट से पाँच परसेंट तक, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों उसके बाद में अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं जिसमें दे रखा है कॉर्क स्क्रू नियम इंगित करता है, यानी कि दोस्तों कॉर्क स्क्रू नियम क्या इंगित करता है ये आपको बताना है। तो दोस्तों आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा डी, यानी कि चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा को इंगित करता है कॉर्क स्क्रू नियम। तो दोस्तों आपको पता होगा कॉर्क स्क्रू नियम को मैक्सवेल के नाम से भी जाना जाता है। और विद्युत धारा तथा चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे के संबंधित होते हैं, पेश के आगे बढ़ने की दिशा इंगित करती है धारा की दिशा और पेश के घूमने की दिशा इंगित करती है मैग्नेटिक बल रेखाओं को इंगित करती है, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों यानी कि एक हमारे पास में जैसे कि एक स्क्रू है और इस स्क्रू के घूमने की जो दिशा है वो इंगित करेगी चुंबकीय बल रेखाओं की, पेश के आगे बढ़ने की जो दिशा है वो इंगित कर रही है धारा की दिशा को। और उसके बाद में अगर आपको ये भी बताएं कि इस प्रकार से हमारे पास में एक चालक है एक हमारे पास में सालक है और इस सालक के अंदर धारा की दिशा को ज्ञात करना है, चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा को ज्ञात करना है। तो हम दूसरे तरीके से भी आपको बता सकते हैं, यानी कि दोस्तों एक होता है क्रॉस, एक होता है डॉट। तो दोस्तों आपको बता दें यहाँ पे क्रॉस इंगित करता है इनटू द कंडक्टर, सालक के अंदर प्रवाहित हो रही है। और अगर आपको डॉट का चिन्ह मिले तो वहां पे आप समझ जाना कि धारा यहां से सालक में से बाहर की तरफ आ रही है, तो हम बोल सकते हैं आउट ऑफ द कंडक्टर. तो यहां से धारा बाहर निकलती है और यहां से धारा इंटू हो रही है उस कंडक्टर के अंदर, तो यहाँ इस तरीके से इंगित कर रहे हैं। दोस्तों जो आपको क्रॉस चिन्ह दिखाई दे रहा है तो आप इस तरीके से भी इसको देख सकते हो, यानी कि इनटू द कंडक्टर, यानी कि अंगूठा यहाँ पे क्या इंगित कर रहा है, धारा की दिशा को, और यहाँ पे जो कर्लिंग फिगर है वो आपको दर्शा रही है चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा, यानी कि धारा उस साइड में इंटू हो रही है और चुंबकीय बल रेखाएं इस तरीके से इंगित कर रही है। तो हम इसको इस तरीके से भी बता सकते हैं कि चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा ये है और धारा की दिशा क्या है, इनटू द कंडक्टर. और उसके बाद में यहाँ पे हमें चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा ज्ञात करनी है। तो आपको बताया मैंने कि जो अगर आपको डॉट दिखे तो वहां आपको समझ आना है कि आउट ऑफ द कंडक्टर, यानी कि धारा यहां से बाहर की तरफ आ रही है। तो हम इस तरीके से करेंगे कि धारा यहाँ पे क्या आ रही है, बाहर की तरफ आ रही है, यानी कि ये अंगूठा क्या इंगित कर रहा है, धारा की दिशा को इंगित कर रहा है। और यहाँ पे जो कर्लिंग फिगर है वो क्या दर्शा रही है, चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा। तो चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा इस तरफ होगी और करंट की दिशा क्या होगी, हमारी तरफ होगी, क्योंकि कंडक्टर से out of the conductor current बह रही है। तो दोस्तों आपको बता दें यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा ज्ञात कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको ये भी समझ में आया होगा। उसके बाद में दोस्तों अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं जिसमें दे रखा है सीनी मिट्टी एक है, यानी कि सीनी मिट्टी किस प्रकार का कंडक्टर है वो आपको बताना है। तो दोस्तों आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा सी, यानी कि विसंवाहक। यानी कि दोस्तों आपको पता होना चाहिए विसंवाहक यानी कि इंसुलेटर और संवाहक यानी कि कंडक्टर। तो सीनी मिट्टी एक इंसुलेटर पदार्थ होती है, ठीक है। और विद्युत रोधित यानी कि इंसुलेटर से धारा का प्रवाह नहीं होता है, यह भी आपको पता होना चाहिए। और विद्युत रोधन का प्रयोग विद्युत सुरक्षा उपकरण के लिए किया जाता है, ये आपको पता ही होगा। उसके बाद में दोस्तों अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं जिसमें दे रखा है यदि रंगों का अनुक्रम लाल, पीला, भूरा और सुनहरा के क्रम में है तो रंग का कोडित कार्बन प्रतिरोध का मान क्या होगा। यानी कि आपको एक कलर कोड प्रतिरोध दे रखा है जिसका कलर कोड है लाल यानी कि रेड और पीला, भूरा और सुनहरा। इस कलर कोड प्रतिरोध का हमें मान ज्ञात करना है ओम के अंदर, वो आपको बताना है। तो दोस्तों मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि कलर कोड प्रतिरोध का मान ज्ञात करने के लिए आपको एक सारणी याद करनी पड़ेगी और उस सारणी के अंदर पहली पट्टी और दूसरी पट्टी और मल्टीप्लायर और टॉलरेंस, इन सभी का मान आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे आपको कलर कोड दे रखे हैं लाल, पीला और भूरा, सुनहरा। तो लाल का मान यहाँ पे पहली पट्टी में अगर आप देखें तो वहाँ इसका मान हो जाएगा दो, और उसके बाद में अगर आप पीला यानी कि येलो का मान दूसरी पट्टी के अंदर देखें तो वहाँ आपको मान मिल जाएगा फोर।
और अगर मल्टीप्लायर के अंदर आप पूरा यानी कि ब्राउन का मान देखें तो वहां पे आपको मिल जाएगा इसका मान 10 की घात वन, ठीक है। और उसके बाद में अगर टॉलरेंस के अंदर सुनहरा का मान देखें तो आपको मिल जाएगा प्लस माइनस पाँच परसेंट। और ये तो हमने इस तरीके से सारणी में से मान ज्ञात कर लिए। उसके बाद में दोस्तों आपको पता होगा इसका एक फॉर्मूला होता है ए बी इंटू दस की घात सी प्लस माइनस सहन सीमा। और यहाँ पे ए का मान हमें मिलेगा, जो पहली पट्टी में जो हमें मान ज्ञात हुआ है वो हम मानेंगे ए का मान, और दूसरी पट्टी के अंदर जो मान ज्ञात होगा वो बी का मान, और तीसरी पट्टी के अंदर यानी कि गुणक या फिर मल्टीप्लायर का जो मान होता है वो हम मानेंगे सी, और टॉलरेंस का मान यहाँ पे प्लस माइनस में कर लेंगे। तो यहाँ पे पहली पट्टी के अंदर मान मिला हमें दो, तो यहाँ पे दो रख देते हैं, और दूसरी पट्टी में हमें मान मिला है चार, तो यहाँ पे चार रख देते हैं। दोनों को पास में ही रखना है और उसके बाद में इंटू करना है। तीसरी पट्टी में हमें मान मिला है दस की घात वन, तो यहाँ पे दस की घात वन को इंटू कर लिया। उसके बाद में आपको प्लस माइनस करना है और सहन सीमा यानी कि टॉलरेंस कितना मिला आपको, तो टॉलरेंस प्लस माइनस पाँच परसेंट मिला है, तो यहाँ पे पाँच परसेंट कर लेते हैं। तो दोस्तों आपको जैसे ही आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास में आएंगे दो सौ चालीस प्लस माइनस पाँच परसेंट, तो ये आपका आंसर यहाँ से निकल कर आ जाएगा। तो दोस्तों आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा बी, यानी कि दो सौ चालीस प्लस माइनस पाँच परसेंट ओम में, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं जिसमें रखा है फ्यूज तार में प्रतिरोधकता और गलनांक होना चाहिए, यानी कि आपके पास में अगर फ्यूज तार है तो उसका प्रतिरोध क्या होना चाहिए, मेल्टिंग पॉइंट क्या होना चाहिए, वो आप मुझे बताइए। तो दोस्तों आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा डी, यानी कि फ्यूज तार में निम्न प्रतिरोधकता और निम्न गलनांक होना चाहिए। उसके बाद में थोड़ी सी अदर बात करते हैं तो आपको पता होगा फ्यूज तार की रेटिंग सामान्यतः हम किस में लेते हैं, एम्पियर के अंदर। और फ्यूज तार को सजीव या फिर कला या फिर हम बोलते हैं फेज तार के श्रेणी क्रम में संयोजित करते हैं। और फ्यूज एक सुरक्षात्मक उपकरण या फिर अवयव होता है और जिसका कार्य होता है कि निर्धारित मान से अगर अधिक करंट आ जाए तो वो हमारे परिपथ की सुरक्षा प्रदान करता है। उसके बाद में दोस्तों आपको पता होना चाहिए फ्यूज लेड प्लस टीन का बना होता है। लेड यानी सीसा बोलते हैं हम, लेड जिसको इंगित करते हैं पीबी से और टीन जिसको इंगित करते हैं एसएन से। और लेड का गलनांक यानी कि मेल्टिंग पॉइंट होता है 327 डिग्री सेंटीग्रेड और टीन का मेल्टिंग पॉइंट होता है 231.9 डिग्री सेंटीग्रेड। और उसके बाद में दोस्तों लेड का मान होता है सैंतीस परसेंट और टीन का मान होता है तिरसठ परसेंट। और अगर हम ओवरऑल फ्यूज का मेल्टिंग पॉइंट की बात करें तो फ्यूज का मेल्टिंग पॉइंट होता है 419 डिग्री सेंटीग्रेड, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ से क्वेश्चन किस प्रकार से पुटअप होगा वो भी हम आपको बताते हैं कि इस प्रकार से भी क्वेश्चन आ सकता है।
फ्यूज के अंदर पीबी और एसएन का मान क्या होता है। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा पीबी क्या होता है, एसएन क्या होता है। क्वेश्चन में ऐसे भी पूछ सकता है लेड का मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, टीन का मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है और इन दोनों का मान कितना होता है, तो वो भी आप यहाँ से बता सकते हो। तो ओवरऑल अगर आपको फ्यूज का मेल्टिंग पॉइंट पूछे तो वो भी आपको पता होना चाहिए, 419 डिग्री सेल्सियस होता है। उसके बाद में दोस्तों अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं जिसमें रखा है गीजर का थर्मोस्टेट परिसर क्या है, यानी कि गीजर का थर्मोस्टेट रेंज क्या होती है वो आपको बताना है। तो दोस्तों आपको बता दें गीजर का थर्मोस्टेट रेंज 32 डिग्री से 88 डिग्री सेल्सियस होता है। थर्मोस्टेट तापमान के अनुसार प्रचालित होता है, जो आपको पता होगा। उसके बाद में दोस्तों अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं जिसमें दरकार है निम्नलिखित में से कौन सा इंसुलेशन प्रतिरोधक परीक्षक है, यानी कि इंसुलेशन प्रतिरोध किस मीटर के द्वारा माप सकते हैं वो आपको बताना है। तो दोस्तों आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ए, यानी कि मेगर। और आपको पता होगा दोस्तों कि मेगर में प्रतिरोध का मान मेगा ओम में प्राप्त होता है और मेगर में एक हस्तचालित डीसी जनरेटर होता है और मेगर को 160 आरपीएम की गति से हमें घुमाना पड़ता है, वो आपको पता होगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगली क्विज के अंदर। और हाँ दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें और कमेंट करें। और हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हो तो चैनल को SUBSCRIBE करें और पास में दिख रहे बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि हम जैसे ही न्यू वीडियो Upload करेंगे तो सबसे पहले आपके पास में नोटिफिकेशन आ जाएगी। जय हिंद, जय भारत।